हेलो गाइस, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके ही अपने चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पैरासीटामोल 500 और साथ ही साथ बात करेंगे 650 mg tablet के बारे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अडल्ट में कितनी डोज इसकी देनी चाहिए और साथ साथ ये भी बात करेंगे कि आखिर इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है और इसके क्या क्या साइड इफेक्ट हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कुछ कॉमन ब्रांड नेम्स। तो इसके कॉमन ब्रांड नेम जो है वो कैलपॉल ही है। तो इसका जो बड़ा ब्रांड है वो कैलपॉल ही है। तो कैलपोल 500 mg के फॉर्म में भी आता है और कैलपोल 650 mg की फॉर्म में भी आता है। वैसे ही डोलो जो है अदर ब्रांड है, तो डोलो भी 650 mg की फॉर्म में भी आता है और सिक्स फाइव हंड्रेड mg की फॉर्म में भी आता है। आइए देख लेते हैं अभी इसके यूजेस क्या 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 हैं। तो इसका इस्तेमाल जो है वो एंटीपायरेटिक की तरह किया जाता है, यानी कि बुखार के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही साथ पेन किलर के तौर पे भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो कौन कौन सी तरह की पेन होगी, अगर कौन कौन सी दर्द होगा तो वहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो सबसे पहले अगर आपको सर में दर्द है तो वहाँ पे इसका इस्तेमाल होता है। अगर आपको मसल पेन है वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आपको जोड़ों में दर्द है वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल होगा। और आपको बैक पेन है तो वहाँ पे भी इसका इसका इस्तेमाल किया जाता है। और आपको अगर दांतों में दर्द है तो वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आजकल सिंपल पैरासीटामोल को पेन किलर के तौर पे बहुत कम यूज़ किया जाता है, मगर इसको ज़्यादातर यूज़ जो है वो बुखार के लिए ही किया जाता है। इसका इस्तेमाल पेन किलर के तौर पे किया जाता है, मगर इसके बहुत ज़्यादा कॉम्बिनेशन अभी आ गए हैं, जैसे कि diclofenac plus paracetamol, aceclofenac plus paracetamol. तो बहुत ज़्यादा कॉम्बिनेशन जो है वो पेन किलर के अभी मार्केट में अवेलेबल हैं। तो इसको मुख्य तौर पे जो है वो बुखार की टैबलेट की तरह ही इस्तेमाल किया जाता है।
आइए दोस्तों, अभी डिटेल में बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो अगर किसी की उम्र 16 साल से ज़्यादा है और उसका वेट जो है वो 55 केजी से अबव है, तो उस कंडीशन में अगर आपके पास 500 mg की टैबलेट है तो दिन में आप मैक्सिमम चार बार दे सकते हो पेशेंट को। और हर डोज के बीच में जो डिफरेंस रहना चाहिए वो चार से छः घंटे का रहना चाहिए। और दिन में मैक्सिमम आपको थ्री थाउजेंड एम जी से ज़्यादा नहीं देनी है, यानी कि तीन ग्राम से ज़्यादा ये दवाई नहीं लेनी है। आइए बात कर लेते हैं, अगर आपके पास साढ़े छः सौ एम जी की टैबलेट है तो उस कंडीशन में आपको जो है वेट अगर फिफ्टी फाइव के जी से ज़्यादा है और एज जो है वो सोलह साल से ज़्यादा है तो आपको साढ़े छः सौ एम जी की टैबलेट दिन में तीन बार ही लेनी है और इसके बीच में जो डिफरेंस रहेगा वो छः से आठ घंटे का रहेगा। और मैक्सिमम आपको थ्री थाउजेंड एम जी ही पैरासीटामोल का इस्तेमाल करना है दिन में। और आइए देख लेते हैं, अगर बच्चा है तो बच्चे की उम्र अगर 10 से 15 साल की है और उसका वेट जो है 40 से 55 केजी है, 40 से 55 केजी है, तो उस कंडीशन में आप 500 mg tablet का इस्तेमाल कर सकते हो। और इस टैबलेट को जो है वो दिन में मैक्सिमम तीन बार ले सकते हो। अगर आपको आराम नहीं मिल पा रहा है तो फिर दिन में चार बार भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और हर डोज के बीच में जो डिफरेंस रहेगा वो छः से आठ घंटे का रहना चाहिए। अगर चार बार इस्तेमाल कर रहे हो तो फिर चार से छः घंटे का डिफरेंस जो है वो डोज के बिटवीन रहना चाहिए। और मैक्सिमम आपको 2000 एम जी से एम जी से ज़्यादा एक दिन में इस्तेमाल इसका नहीं करना है, अगर किसी की उम्र 10 से 15 साल है और उसका वेट 40 से पचास के जी है। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ वार्निंग्स जिसका आपको हमेशा ध्यान रखना है अगर आप पैरासीटामोल का इस्तेमाल कर रहे हो। तो फर्स्ट है, अगर आपने दिन में तीन टाइम जो है वो अल्कोहल पी रखा हो, अल्कोहलिक बिवरेजेस कोई भी ले रखा हो, तो उस कंडीशन में आपको पैरासीटामोल का इस्तेमाल जो है वो अवॉइड ही करना चाहिए और अगर करना भी पड़े तो बहुत ही कम डोज में इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपका अल्कोहलिक लीवर है, फैटी लीवर है, तो उस कंडीशन में भी आपको इस दवाई का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसका इस्तेमाल आपको अवॉइड ही करना चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं इसके कुछ साइड इफेक्ट। ज़्यादातर तो इस दवाई के कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं पैरासीटामोल के, मगर फिर भी हम आपके साथ डिस्कस करना चाहेंगे। तो आपको जो है नौशिया हो सकता है, स्टोमक पेन हो सकती है, भूख नहीं लगना और यूरिन जो है वो डार्क यूरिन आएगा, क्ले कलर्ड का जो है स्टूल आएगा, तो और साथ ही साथ जॉइंटिस हो सकता है, जेलोइश स्किन होगी और आई भी जो है वो जेलो जेलो दिखना शुरू हो जाएंगी। जॉइंटिस के चांसेस जो है वो ज़्यादा रहते हैं पैरासीटामोल का अगर ओवरडोज हो जाए तो। नेक्स्ट देखेंगे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आप तक लेते आ, लेके आते रहें। और आपकी सुजेशंस ज़रूर से कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपको कौन सा कंटेंट चाहिए और आपको कैसा कंटेंट चाहिए ज़रूर से बताइएगा।